Zingy Study में आप सबका स्वागत है फिर से एक नई उमंग के साथ, एक नए लेसन के साथ। अक्सर ऐसे सेंटेंसेस को हम अपनी डेली लाइफ में बोलते ही हैं, जैसे कि किसी को कोसना ठीक नहीं है, किसी को रुलाना ठीक नहीं है, इतना झूठ बोलना ठीक नहीं है, गाली देना ठीक नहीं है, जब देखो तब तुम पढ़ते रहते हो, जब देखो वह खेलता रहता है, जब देखो वह झूठ बोलता रहता है। इस तरीके के सेंटेंसेस के लिए कुछ स्ट्रक्चर्स को फॉलो किया जाता है। आज की ये क्लास इन्हीं स्ट्रक्चर्स के बारे में है, तो चलिए फिर आज के इस लेसन की शुरुआत करते हैं। इस लेसन में हम दो स्ट्रक्चर्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला स्ट्रक्चर है ठीक नहीं के लिए। इसके लिए सबसे पहले it's not worthwhile plus to plus be first plus I N G plus other word. जैसे कि सेंटेंस है किसी को कोसना ठीक नहीं है। इसके लिए सबसे पहले आएगा it's not worthwhile to, और कोसने की इंग्लिश होती है कर्स। कर्स में I N G लगा देंगे, कर्सिंग हो जाएगा। और इसके बाद किसी के लिए टू समवन, तो ये हो जाएगा it's not worthwhile to cursing someone. Sentence है किसी को रुलाना ठीक नहीं है। तो यहाँ पर सबसे पहले रुलाना, यहाँ पर रो नहीं रहा कोई, रुला रहा है, तो यहाँ पर पॉजिटिव वर्ब मेक का यूज़ किया जाएगा। मेक में I N G लगा देंगे, मेकिंग हो जाएगा। को के लिए आएगा समवन, तो ये हो जाएगा it's not worthwhile to making someone cry. Next sentence है झूठ बोलना ठीक नहीं है। तो यहाँ पर सबसे पहले it's not worthwhile और इसके बाद झूठ बोलने की इंग्लिश होती है टेल अ लाई। टेल में I N G लगा देंगे, टेलिंग हो जाएगा। तो ये हो जाएगा it's not worthwhile to telling a lie. Next sentence है गाली देना ठीक नहीं है। सबसे पहले it's not worthwhile के बाद आएगा गाली देने की इंग्लिश होती है एब्यूज़। यहाँ पर एब्यूज़ में I N G लगा देंगे, एब्यूजिंग हो जाएगा। ये हो जाएगा it's not worthwhile to abusing. Structure है जब देखो तब के लिए। इसके लिए स्ट्रक्चर फॉलो होगा whenever it is seen plus subject plus keep या कीप्स। सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट ही सी या किसी का नाम, तो कीप्स आएगा। और यदि प्लूरल सब्जेक्ट है या आई वी यू दे है तो इसके साथ कीप आएगा। Plus on plus be first में I N G plus other word. जैसे कि सेंटेंस है जब देखो तब तुम पढ़ते रहते हो, whenever it is seen आएगा। सब्जेक्ट है तुम की इंग्लिश होती है यू, इसके बाद कीप यहाँ पर एस कीप्स नहीं आएगा, कीप आएगा, यू कीप ऑन. इसके बाद पढ़ने की इंग्लिश होती है स्टडी, स्टडी में I N G लगा देंगे, स्टडिंग हो जाएगा, ये हो जाएगा whenever it is seen you keep on studying. Sentence है जब देखो तब वह खेलता रहता है। सबसे पहले whenever it is seen, इसके बाद वह, वह की इंग्लिश होती है ही, ही के साथ कीप्स आएगा, ही कीप्स ऑन आएगा और इसके बाद खेलने की इंग्लिश होती है प्ले, प्ले में I N G लगा देंगे, प्लेइंग हो जाएगा। ये हो जाएगा whenever it is seen he keeps on playing. Sentence है जब देखो तब वह पैसा खर्च करता रहता है। इसके लिए सबसे पहले whenever it is seen और इसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है यहाँ ही, इसके बाद कीप्स, ही के साथ कीप्स आएगा और इसके बाद ऑन, ही कीप्स ऑन। खर्च करने की इंग्लिश होती है स्पेंड, स्पेंड में I N G लगा देंगे, spending money. Whenever it is seen he keeps on spending money. Next sentence है जब देखो तब वह झूठ बोलता रहता है। सबसे पहले whenever it is seen, इसके बाद वह की इंग्लिश ही कीप्स ऑन और इसके बाद झूठ बोलने की इंग्लिश होती है टेल अ लाई। टेल में I N G लगा देंगे, टेलिंग हो जाएगा। ये हो जाएगा whenever it is seen he keeps on telling a lie. यदि आज की क्लास आपको अच्छी लगी हो और इससे कुछ सीखने को मिला हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।